हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी दोस्तों। आज मैं फिर से आपके लिए एक न्यू वैकेंसी लेके आया हूँ। यह जो वैकेंसी निकाली गई है यह हाई कोर्ट ऑफ मध्य प्रदेश, तो मध्य प्रदेश में हाई कोर्ट में रिक्रूटमेंट निकाली गई है। ओके, तो पूरा डिटेल में हम लोग देख लेंगे। इससे पहले आ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइएगा और ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, मध्य प्रदेश राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण जबलपुर में यह रिक्रूटमेंट निकाली गई है। पहले आ, शुरू करने से पहले यहाँ पे हम लोग इम्पोर्टेंट डेट्स देख लेते हैं। जैसे कि आपको अप्लाई करना है जो वह ट्वेंटी फिफ्थ जून से आप अप्लाई कर सकते हैं। आपका लास्ट डेट अप्लाई का क्या होगा, तो यहाँ पे 24 जुलाई आपका लास्ट डेट होगा, रात को ग्यारह बज के पचपन मिनट तक। तो आपने इम्पोर्टेंट डेट देख लिया। आगे देखते हैं अब यहाँ पे कौन कौन सा पोस्ट है ये यहाँ पे दिया गया है दोस्तों। जैसे कि यहाँ यहाँ पे पहले पोस्ट दिया गया है, टोटल चौदह पोस्ट है, जिसमें से आपका अनरिजर्व्ड, ओबीसी, एससी, एसटी का यहाँ पे दिया गया है, जो कि यहाँ पे कैटेगरी वाइज डिवाइड किया गया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे। ओके, अब कौन-कौन अप्लाई कर सकते हैं, तो ऐसे अभ्यर्थी जो मध्य प्रदेश के स्थायी निवासी नहीं हैं वे अनारक्षित श्रेणी के ही माने जाएंगे। मतलब कि अगर आप बिहार, झारखंड, यूपी, दिल्ली या किसी भी अदर स्टेट के हैं तो अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपको जनरल कैटेगरी का माना जाएगा, ध्यान रखिएगा। ओके, अब यहाँ अंतिम रूप से चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्त दिनांक से दो वर्ष की प्रवीक्षा अवधि तक नियुक्त किया जाएगा, ध्यान रखिएगा दो वर्ष तक का। यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी की अगर बात करें तो देख सकते हैं परीक्षा शुल्क आपका दो सौ रुपया है। सेवा प्रदाता को दे पोर्टल वो अंशुल्क सात सौ बाईस पॉइंट वन सिक्स है। ओके, इस प्रकार से आपका टोटल जो है nine hundred twenty two point one six rupees आपका लगेगा, ध्यान रखिएगा। आगे देखते हैं अप्लाई कैसे करना है, तो वो तो हम मैं आपको दिखा दूंगा कैसे आपको अप्लाई करना है। यहाँ पे ये सब आप पढ़ लीजिएगा दोस्तों। जैसे कि ये तो आपको मालूम होगा इंडियन सिटीजन ही इसको अप्लाई कर सकता है। ओके, अर्हताएँ तो इम्पोर्टेंट है ही। अब आपका जो एग्ज़ाम होगा ये आप देख सकते हैं, यहाँ आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा, ऑनलाइन होगा जिसमें से एमसीक्यू पूछा जाएगा, फिर आपका इंटरव्यू होगा। ऑनलाइन एग्ज़ाम आपका 200 अंक का होगा। यहाँ पे सेंटर देख सकते हैं, इस जगह पे सेंटर जाएगा जबलपुर, भोपाल, इंदौर, ग्वालियर। ओके, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। आगे देखते हैं प्रवेश पत्र, यानी कि यहाँ देख सकते हैं ये तो आपका एडमिट कार्ड I think है। अब यहाँ ऑनलाइन जो आपका एग्ज़ाम होगा यहाँ देख सकते हैं क्या क्या आपसे पूछा जाएगा, ये यहाँ पे दिया गया है। जैसे कि 140 questions comprising of constitution of India, ये सब आप देख लीजिएगा। आईपीसी का क्या क्या पूछा जाएगा, 1908 का, 1816 का कौन कौन सा चैप्टर रूल, इस तरह से आपका पूछा जाएगा।
सीपीसी भी पूछा जाएगा दोस्तों, ध्यान रखिएगा, क्रिमिनल प्रोसीजर जो कोड है 1973 का। ओके, इतने सारे चैप्टर्स आप देख लीजिएगा। Juvenile justice, okay, I think ये बच्चे का होता है। ये सब आपका सिलेबस है, जैसा कि आप देख रहे हैं, आपका सारा डिटेल यहाँ पे दिया गया है दोस्तों। अब यहाँ पे हम लोग अप्लाई पे आते हैं, तो अप्लाई पे यहाँ पे देख सकते हैं, अप्लाई वन सेकेंड, यहाँ पे हम लोग जाते हैं अप्लाई पे। यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ आपको रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना होगा। ओके, ये अप्लाई लिंक है। अब 25 तारीख से इसका जो लिंक है एक्टिवेट हो जाएगा, जैसा कि आप देख रहे हैं। डिस्ट्रिक्ट लीगल एड ऑफिसर का जो है वह स्टार्ट हो जाएगा। आप एडवर्टीजमेंट यहाँ से सेम ऐसे देख सकते हैं, जो कि हम लोगों ने अभी देखा ही। तो thanks for watching this video. If you like this video please like, share and subscribe A1 Tutor channel.